राहु चौथे घर का और ये शुक्र पहले घर का। शुक्र पहले घर में बोला जाता है तो राहु मंदा होगा। इस बात को आगे सूत्रों में खुलते हुए आपके सामने आएगी। अब दूसरी बात समझिए, शुक्र पहले बुध बाद में, तब भी राहु मंदा होगा। शुक्र खाना नंबर एक तो राहु मंदे असर का एक, शुक्र पहले बुध बाद में, तब भी राहु मंदे असर का। अब राहु क्या है? दिमाग की लहरें, सोचने समझने के, है ना, अकस्मात आने वाले अनएक्सपेक्टेड विचार, कोई भी घटना दुर्घटना, जैसे भी जैसा राहु होगा वैसे। बिजली भी राहु है, हमारे घर मकान में जलने वाली बिजली ही नहीं, आसमान से कड़कने वाली बिजली भी राहु है। राहु का रंग नीला या धूम्रवर्ण, जो हाथी का होता है, जो काला नहीं होता, धुएं जैसा रंग होता है, धूम्र, वो भी राहु से संबंधित है। मंगल शनिचर मुस्तरका, राहु ऊंच, सूरज शनि, राहु मंदा नीच, मंगल बद। सूरज शनि में राहु भी खराब और मंगल भी बद। राहु चंद्रमा को आधा ग्रहण लगाता है और सूरज को पूरा ग्रहण लगाता है, और गुरु को पकड़ ले तो गुरु का धुआं निकाल देता है। राहु भूचाल भी है। और सबसे बड़ी बात, एक सूत्र समझिए, उस सूत्र में पी-, पीछे भी दो क्लासों पे बात हो चुकी है, उस सूत्र को थोड़ा और विस्तार देता हूं कि सूरज की गर्मी से बढ़ता है राहु। सूरज राहु को देखे तो अगला घर और राहु के सामने 180 डिग्री पे जो उसकी सातवें घर पे दृष्टि जाएगी वहां तक अटैक कर देता है। यानी कि सूरज की गर्मी से राहु बढ़ता है और चंद्रमा से ठंडा होता है। राहु खाना नंबर पांच में सूरज को तार देगा। राहु खाना नंबर चार में पाप ना करने की कसम खाता है, लेकिन कब तक? सिर्फ जब तक छेड़ा ना जाए उसे। छेड़ दिया तो बहुत गंदगी पे आ जाएगा। अब छेड़ने वाली बात पे मैं यहाँ कुछ बातें आप लोगों के आगे कर देता हूँ, इस बात को समझने की कोशिश करिएगा। ये बड़े खास सूत्र हैं, मैं बीच में रुक जाता हूँ इसी कुंडली के हिसाब से। मान लीजिए इस व्यक्ति ने राहु चार में है, छत पे या टॉयलेट पे काम करवा लिया, तो ये सबसे पहले अटैक पड़ता है चंद्रमा पे, मन की घर की शांति, पैसे की आई चलाई। चंद्रमा, चंद्रमा के घर में है और चंद्रमा भी अच्छे हालत में नहीं है तो और ज्यादा बुराई पे आ जाएगा। तो राहु के विसर्जन के अलावा कम से कम तिरतालीस दिन लगातार चंद्रमा को नेक करिए, चंद्रमा को संभालिए।
और एक और बड़ी बात आप लोगों को आज बोलता हूं, इसे भी उपाय के रूप में आप लोग नोट कर लीजिए। जौ को सौंफ के पानी में उबाल कर, पॉइंट समझने की कोशिश करिएगा, सौंफ या नीम के पत्ते क्या हैं? मंगल की चीज। पानी चंद्रमा का, उसमें उबालिए और जौ उसमें भिगो लीजिए या छींटा मार लीजिए, या फिर राहु चार की ही वस्तु धनिया, धनिया को भी इस तरीके से कर सकते हैं, जौ को भी कर सकते हैं, और बहा दीजिए। तब कहीं जाके राहु चौथे घर का शांत होगा, मंगल की सपोर्ट लेके और चंद्रमा को सुधार के। अगर चौथे घर का राहु किसी ने बिगाड़ लिया है, इसको ध्यान करिएगा। ये चौथे घर के राहु का बड़ा बवंडर है और ये आठवें घर के राहु पे भी बोलता है, इसको समझिए। और दोस्तों जब जन्म कुंडली में सूरज बुध मुश्तरका यानी कि एक साथ खाना नंबर तीन में हो जाए तो राहु का मंदा असर नहीं होगा कुंडली में। अब एक और बात, राहु मंदा
सर रिपीट कर देना लास्ट बात।
सूरज बुध मुश्तरका खाना नंबर तीन में हो तो राहु कहीं भी बैठा हो, राहु का मंदा असर कुंडली वाले पे नहीं होगा, यानी कि कुंडली में नहीं होगा, ऐसे समझिए। सूरज बुध मुश्तरका खाना नंबर तीन, या मंगलवार में घर का हो, मंगलवार में घर का भी सबसे ज्यादा अपना असर जो रखता है वो राहु पे ही रखता है, या केतु एक पे हो, बुध पे ज्यादा असर नहीं होता। बुध मंगल बारह के समय तीन आठ नौ बारह में कहीं भी बुराइयां दे देता है, इसलिए मंगल बारह का मतलब है मंगल का जो अंकुश है, जो हथियार होता है महावत के पास, वो सिर्फ राहु पे ही चलता है, हाथी पे बस, बाकी इतना नहीं चलता, ऐसे मानिए।
सर एक चीज, जब जब धनिया का धनिया और जौ उसके ऊपर जब नीम के पत्ते और ये पानी का जो छिटका मारेंगे तो उसमें मंगल भी चौथा घर में चला जाएगा ना?
जी सर। जी सर, चौथे चौथे घर में नहीं जाता। हर समय एक एक नियम को मत पकड़िए। हमने राहु के पाप को काबू करना है, धोना है, चौथे घर जाता, ये सब बेकार की बातें हैं।
ओ हाँ तो मंगल से कंट्रोल करूंगा।
और चौथा घर का मतलब वहां पे नदी नहर होगी, जो प्राकृतिक जल स्रोत होगा एक बड़े स्तर का, वो उसके पाप को धोने में मदद कर देता है। समझ गए? चौथे घर में कोई चीज रखने का मतलब उस लेवल पे नहीं आता है जैसे आप सोच रहे हैं।
ओके ओके।
मैं आपको यहाँ दो बातें बताता हूँ, समझिए।
ठीक है सर।
आप माथे से लगा के अगर कोई चीज बहाते हैं तो अलग महत्व है, आप सर से सात बार उल्टा उतार के कोई चीज बहाते हैं तो महत्व अलग हो जाता है, होता है ऐसा?
एकदम।
अब मुझे ये बात बताइए, जब मैं आपसे कहूंगा दूध बहाइए तो मैं सर से उतारने को बोलूंगा या माथे लगाने को बोलूंगा?
माथे लगाना है मैं।
और जब मैं धनिया या जौ बहाने को बोलूंगा तो क्या बोलूंगा?
घुमा कर।
अब समझ जाइए, उस ग्रह की नेगेटिव एनर्जी जो आपकी ऑरा में है, जब आप उस ग्रह की वस्तु को घुमाएंगे तो वो एनर्जी वो वस्तु सोख लेती है और फिर वो चंद्रमा के जुम्मे डाल दी कि अब तू इसको साफ कर दे। यानी कि हम सबसे ज्यादा चंद्रमा को उपाय रूप में खराब करते हैं। इसलिए जब भी उपाय मैं करवाता हूं राहु केतु शनिचर के नदी नाले के, तो मैं उसके एक दो तीन दिन बाद दूध हल्दी चावल भी जल प्रवाह करवा देता हूं माथे लगा के, जिससे कि चंद्रमा फिर साफ हो जाए। अब आ गई समझ में?
एकदम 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 सर, बराबर।
ठीक है बुद्धे। अब इसी विषय पे हम बात करेंगे। राहु अगर जन्म कुंडली में मंदा ही हो, अब यहाँ पॉइंट समझ लीजिए, यहाँ मैं राहु आठ या राहु ग्यारह या बारह की बात नहीं कर रहा हूं, चाहे राहु तीन में भी बुरा हो, चाहे राहु छठे घर में भी जो उसके ऊंची स्थान है बुरा हो, राहु जन्म कुंडली में मंदा हो चाहे किसी भी घर में हो, दोबारा बोल रहा हूं, राहु जन्म कुंडली के किसी भी घर में हो लेकिन मंदा हो, और ऐसे व्यक्ति का दरवाजा साउथ का हो, बर्बाद कर देगा। यानी कि जिस जातक की जन्म कुंडली में राहु मंदा किसी भी घर का है, यहां भी ध्यान रखिए साउथ फेसिंग मकान ना लिया जाए, ना रहा जाए उसमें, ना खरीदा जाए, ना बनाया जाए, बहुत जरूरी चीज। और इसमें होगा क्या, रुपए पैसे की दिक्कत, आई चलाई बंद, साउथ फेसिंग मकान, राहु मंदा। आप सोचेंगे बुध तीन, बुध आठ, है ना, मंगल बद, साउथ फेसिंग के लिए ना लिया जाए, ऐसे बहुत सारे कारण है। केतु आठ, साउथ फेसिंग ना लिया जाए। शनि ग्यारह, शनि तीन में भी ईस्ट और साउथ फेसिंग ना लिया जाए। लेकिन इन सब के अलावा इस सूत्र को समझ लीजिए, जब भी राहु मंदा हो, चाहे वो किसी भी घर का हो, साउथ फेसिंग मकान आर्थिक नुकसान देगा। और अगर किताब के सूत्रों को सही से समझें तो कहा जाता है कि मामूली सी चींटी भी हाथी को मार देगी, मामूली सी चींटी भी हाथी को मार देगी। हाथी क्या है? राहु। इसलिए सिर्फ दूसरी कंडीशन के अलावा राहु मंदे की कंडीशन को भी ध्यान रखें साउथ फेसिंग के मकान के लिए।
राहु चौथे घर में चंद्रमा अच्छा हो, राहु का मंदा असर नहीं होगा, बस छेड़ा ना जाए। इस कंडीशन को हमेशा ध्यान रखना है। चाहे मैं राहु के एक लाख अच्छे पॉइंट बता दूंगा, लेकिन छेड़ा ना जाए ये ध्यान रखिए। छेड़ते ही राहु खराब हो जाएगा। एक और नियम है, और ये भी समझ लीजिए कि राहु जन्म कुंडली के किसी भी घर में हो, अब चार से बाहर निकल रहा हूं, इस कुंडली को थोड़ी देर के लिए भूल जाइए। राहु जन्म कुंडली के किसी भी घर में जैसे मंदा हो तो साउथ फेस की मकान मना किया है, वैसे ही राहु जन्म कुंडली के किसी भी घर में हो, चौथा घर अच्छा हो और चंद्रमा अच्छा हो, तब भी राहु की बुराई, राहु का मंदा असर ना होगा। चंद्रमा सबसे जरूरी चीज राहु के लिए। अब दोस्तों एक और बात, शनि को राहु देखे, शनि को राहु देखे, राहु मंदा होगा। मैं एक सूत्र बोलता हूं कि राहु की दृष्टि जब भी शनि पे जाए तो एक नियम तो हमारी किताब में लिखा हुआ है कि शनि का जाति स्वभाव मंदा हो गया। पॉइंट समझने की कोशिश करिए। लेकिन मैं यहाँ पे एक सूत्र बोलता हूं जो किसी भी किताब में आपको नहीं मिलेगा। बराड़ साहब इस चीज के वो हैं, मतलब वो कह सकते हैं मैं सही कह रहा हूँ। हॉस्पिटल और कोर्ट कचहरी, पुलिस के पर्चे, चालान, ऐसे हालात करवा देता है जब राहु शनिचर को देखे। एक्चुअली इस सूत्र को भी समझ लीजिए। जब राहु शनिचर को देखे तो शनि का जाति स्वभाव तो मंदा हो ही गया, ये तो नैसर्गिक रूप से कुदरती रूप से बात हो गई। अब यहाँ पे एक और पॉइंट है, जब राहु शनिचर को देखता है तो राहु शनिचर को अपनी मनमर्जी, अपनी फितरत, अपनी तरह से चलाने की कोशिश करता है। अब समझिए, जबकि राहु और केतु तो एजेंट हैं शनिचर के, मालिक तो शनिचर है इनका, लेकिन जब राहु देखता है तो राहु मलकियत पाने के चक्कर में, अपना अधिकार शनिचर पे जमाने के चक्कर में उल्टा कर्म कर बैठता है और व्यक्ति के जीवन में हॉस्पिटल, कोर्ट कचहरी जैसे मंदे और बुरे हालात क्रिएट हो जाते हैं। ऐसे समझिए, ये एक कारण है, इसको समझिए।
मतलब शनि को राहु देखे तो राहु का मंदा असर और शनि का तो जाति स्वभाव खराब हो ही जाता है। और सुन लीजिए, मंगल राहु मुश्तरका में, मंगल की अगर जवानी भरी डिग्री है, मंगल जवान है, मतलब आठ दस डिग्री से बीस बाईस डिग्री के बीच में है, तो ही राहु को कंट्रोल कर पाएगा। अगर मंगल आठ डिग्री से कम यानी कि बच्चा, या फिर मंगल बाईस डिग्री से ज्यादा यानी कि बूढ़ा, तो राहु काबू में नहीं आ रहा होगा। रसोई में खाना खा के ही बचाव संभव है, उपाय। और जब मंगल राहु को देखे तब भी कोई गारंटी नहीं है कि राहु पूरी तरह से काबू में ही होगा। दृष्टि संबंध मान लीजिए मंगल चार राहु दस, या मंगल पांच राहु नौ, ऐसे मंगल उसको काबू करने की कोशिश जरूर करेगा, लेकिन जरूरी नहीं है, क्योंकि मैंने एक सूत्र पहले ही बोला, राहु केतु और शनिचर ये कभी भी धोखा कर सकते हैं, उपाय के बाद भी धोखा कर सकते हैं। अगर आप लोग अपने क्लाइंट के लिए राहु केतु शनिचर के उपाय करवा रहे हैं <clears throat> और करवाने के बावजूद भी आराम नहीं मिल रहा है, तो ज्यादा गौर करने की जरूरत पड़ेगी आपको। इस चीज पे ध्यान देना बहुत ज्यादा जरूरी होगा। राहु केतु शनिचर, लेकिन शनिचर पापी हो जब, और बुध, इस चीज को ध्यान रखना बहुत ज्यादा जरूरी होगा, हद से ज्यादा, कोई गारंटी नहीं। इसी प्रकार से मंगल जब राहु को देखे तो गारंटी नहीं है। अब यहाँ पे भी वही नियम काम करेगा कि मंगल की डिग्री कितनी है, मंगल कितना तगड़ा है। लेकिन जिस समय भी, अब यहाँ पे समझिए, जिस समय भी मतलब जन्म कुंडली के हिसाब से किसी भी साल में या वर्षफल में मंगल राहु को देख रहा है, तो किसी भी महीने में ये उलट पुलट हो सकती है कि राहु मंगल के काबू में ना आए और बिगड़ जाए, क्योंकि lal kitab वर्षफल में भी घूमते हैं ग्रह किसी भी साल, और महीना कुंडली जो बनेगी साल के हिसाब से उसमें भी घूमते हैं, तो वहां भी इस तरीके के हालात क्रिएट हो सकते हैं। <clears throat> इसलिए सिर्फ <clears throat> इतनी सी चीज देखकर कि भाई मंगल की दृष्टि राहु पे है, खुश मत होना, ये रुकावट, ये आपको धोखा दे जाएगा।
ये धोखा धरे फरेब हो जाएगा। एक और सूत्र इसमें समझ लीजिएगा, मंगल के साथ राहु हो या फिर मंगल की नजर में राहु हो तो राहु केतु जैसा असर देगा। मंगल के साथ राहु हो या मंगल की नजर में राहु हो तो केतु जैसा असर देगा। एक बात पहले भी बोल चुका हूं, फिर बोल रहा हूं, शनिचर सूरज एक साथ तो राहु <clears throat> नीच मंदा और मंगल बद, इसको भी ध्यान रखना बहुत ज्यादा जरूरी होगा। राहु खाना नंबर एक, सूरज बैठे वाले घर में ग्रहण के हालात। राहु खाना नंबर दो में लेख पंगुड़ा, झूला झूले, कभी भी ऊपर नीचे। राहु तीन <clears throat> उम्र अच्छी देगा, बहुत सारी बुराइयों में भी बचाएगा। राहु चार पाप ना करने की कसम, लेकिन ध्यान रखना है कि छेड़ना नहीं है। राहु पांच औलाद पे हमला कर दे। राहु छह मददगार, फांसी तक काटे। राहु सात, अब यहाँ पे ये मैंने क्यों बोला, कुछ लोग सोच रहे होंगे कि राहु एक से बारह तक क्यों बोल रहा हूं। अब समझिए, राहु सातवें घर का, तो हमारे ज्यादातर विद्वान मित्र एक बात बोलते हैं, क्योंकि मेरी बहुत लोगों से बात होती है तो मैं इसलिए ये बातें आप लोगों के आगे खुल के रख रहा हूं, समझे आप। राहु सेवंथ हाउस, सातवें घर का, तो हमारे ज्यादातर विद्वान मित्र बोलते हैं कि शुक्र का धुआं निकाल देगा, जबकि सच अकेला शुक्र नहीं है। सच ये है कि बुध और शुक्र दोनों। राहु सातवें घर में शुक्र और बुध दोनों का धुआं निकालता है भैया। मैं दोबारा बोल रहा हूं और नोट कर लीजिए, शुक्र शुक्र पे ध्यान मत दीजिए, बुध और शुक्र दोनों का धुआं निकालेगा जब राहु सातवें घर में होगा। और आप लोगों को एक और सूत्र दे देता हूं, उससे ये बात साबित हो जाएगी। राहु जब भी सातवें घर में हो, ऐसे व्यक्ति को बुध से संबंधित वस्तुओं से, बुध से संबंधित रिश्तेदारों से भी नुकसान होते हैं, ऐसे समझ लीजिए। ये सावधानी बस बोला गया है, आपको सोचना है जो बात कह रहा हूं। राहु आठ में मौत नक्कारा, राहु दसवें घर में बुजुर्गों पे।